नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का saudaghar के आज के इस नए वीडियो में। साथियों, ये है वीकली न्यूज का सेशन, जहां पे कोशिश होती है कि जो बड़ी खबरें हैं उस पर डिस्कशन किया जाए। आज भी एक बड़ी खबर आप लोगों के सामने लाने वाले हैं। एक तो इस पूरे न्यूज सेशन में बात करेंगे मेट्रो एक्सपेंशन के बारे में, उससे Pune Real Estate पे क्या फर्क पड़ सकता है, कौन-कौन से ऐसे मेजर्स हैं जिसे अप्लाई करने से आने वाले समय पे real estate market एक सस्टेनेबल वे में जा सकता है, क्या कमियां हैं और क्या कारण रहा है कि पुणे का जो North-East मार्केट है वहां पे जो आपकी सप्लाई है वो स्लाइटली ड्रॉप हुई है। इस मुद्दे पे चर्चा करेंगे, खासकर इस पे मेट्रो से जुड़ी खबरें और इसका real estate पे इंपैक्ट, जैसे आपने आपको बताई, पूरा चर्चा करेंगे। इससे वीडियो को आखिरी तक देखें, जिससे जो आपकी प्रतिक्रिया है वो भी कमेंट में लिख के आप लोग बता सकें, जिससे जितने लोग भी वीडियो देखें उनके मन में वो सारी चीज़ें एक साथ चल पाएँ कि अगर वो घर खरीद रहे हैं तो उसका इस पर क्या इम्पैक्ट होने वाला है, जो चीज़ें हुई हैं क्या अगर ये पहले इंप्रूव हुआ होता उससे क्या हो सकता है, जो भी आप लोगों के विचार होंगे वो सब तक पहुंचेंगे। आप लोग लगातार saudaghar के प्रयास को सराह रहे हैं, इसके लिए आप सभी को तहे दिल से धन्यवाद। यदि आपको यह वीडियो भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ साथ आप इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको तमाम चीज़ें जो है लगातार घर बैठे मिलती रहें। देखिए, पहले तो मेट्रो एक्सटेंशन की बात कर लेते हैं, फिर आगे की चर्चा करते हैं। जो दो मेट्रो एक्सटेंशन हुए हैं और जो कि काफ़ी लंबे समय से saudaghar इस बात को उठा भी रहा था, एक आपका जो सबसे पहली लाइन थी पुणे की, वो थी पुणे का नॉर्थ टू साउथ, जिसे मेट्रो लाइन वन कहा गया। मेट्रो लाइन टू जो आपकी थी वो ईस्ट टू वेस्ट, यानी कि जो आपका वनाज से लेकर रामवाड़ी तक का स्ट्रेच था, जो कि अब पूरी तरीके से ओपन है। तो ये लाइन टू पे एक्सटेंशन हुआ है। लाइन थ्री जो आपका है वो मेगापोलिस सर्कल हिंजौड़ी से लेके जो आपका छत्रपति शिवाजी नगर सिविल कोर्ट तक का था लाइन, वो आपका लाइन थ्री था। अब इसमें जो एक्सटेंशन हुए हैं वो लाइन टू और लाइन थ्री पे हुए हैं। जो वनाज टू रामवाड़ी का लाइन है वो विमान नगर होते हुए आगे खराड़ी बाईपास को क्रॉस करते हुए Wagholi तक जाएगा और आगे यानी जो वनाज का मेट्रो स्टेशन है उससे दो मेट्रो स्टेशन आगे और बनेंगे, ये चांदनी चौक तक पूरी तरीके से कनेक्ट हो जाएगा। जो दूसरा एक्सटेंशन है वो लाइन थ्री पे है, यानी जो आप मेगापोलिस सर्कल से लेके छत्रपति शिवाजी नगर तक का देख रहे हैं वो लाइन हड़पसर होते हुए लोनी कालभोर तक बढ़ाए जाने की बात की जा रही है, जिसपे ट्रिपल पी मॉडल पे जो है इसका, इसका जो है एक्सटेंशन किया जाएगा, यानी public private partnership. Public private partnership यानी कि जो बड़ी कंपनियां हैं वो बिड करेंगी, उसमें से उनको जो है एक तरीके से अलॉट किया जाएगा वर्क, और वो फिर अपने खर्चे पे पूरा कंस्ट्रक्शन करेंगी। और जैसा कि मेट्रो सीरीज में हम लोग आपको बता चुके हैं कि किस तरीके से जो वाइबिलिटी गैप रहता है फंड का, उसे गवर्नमेंट जो है ब्रिज करता है, यानी कि अगर कहीं पे भी उनको नुकसान हो रहा है तो चालीस परसेंट तक का फंड जो है गवर्नमेंट खुद प्रोवाइड करती है, किसे, जो भी, जिसको भी वो वर्क अलॉट किया जाता है। अब बात करते हैं आखिर ये मेट्रो लाइन का फर्क जो है लोगों पे क्या पड़ता।
देखिए, एक सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि आज की डेट में सबसे बड़ी जो समस्या उभर के आ रही है पुणे शहर के लिए वो है ट्रैफिक की समस्या और लगातार तेज़ी से जो इनवर्ड इन्फ्लक्स है, लगातार लोग अपने कामों के लिए पुणे की तरफ आ रहे हैं, चाहे वो स्टेट के अलग अलग शहरों से हों या फिर बाहर जो है यानी कि जैसे दिल्ली से, बेंगलोर से, अलग अलग सिटीज़ से जो है लोग यहाँ पे काम के लिए आ रहे हैं, क्योंकि नई नई कंपनियाँ भी आ रही हैं। अब एकाएक जब किसी शहर का पॉपुलेशन इतनी तेज़ी से बढ़ता है तो वहाँ पे कई बदलाव आते हैं। एक तो garbage management, road traffic management और साथ ही साथ जो आपका एक चलता आ रहा एक तरीके से सिस्टम है वो चरमराने लगता है। अब उस पर प्रोएक्टिव मेजर लेने की ज़रूरत थी, जहाँ पे दोनों कॉरपोरेशन पीसीएमसी और पीएमसी काफ़ी स्तर पे देखेंगे, काफ़ी जगहों पे देखेंगे जहाँ पे फेल नजर आया है। जैसे saudaghar ने आपको लगातार दिखाया किस तरीके से गार्बेज बर्निंग का इशू जो है चारों तरफ जो है चल रहा है। लोगों ने यानी saudaghar के व्यूअर्स ने हमें तमाम मेल किए, गूगल ड्राइव पे आप लोगों ने वीडियोज भेजा, उसमें से कुछ वीडियोज हमने कवर भी किए, दिखाया भी आप लोगों के सामने रखा। saudaghar का डायरेक्ट कवरेज रहा जो सबके सामने गया। पर एक अच्छी चीज़ ये देखी कि जहां जहां पे कंसर्न रेज किए गए वहां पे कुछ न कुछ एक्शन भी होता हुआ दिखा, यानी गार्बेज बर्निंग में थोड़ी बहुत गिरावट जरूर जरूर देखी गई। तो एक अच्छी पहल है। अब देखिए, अगर कोई चीज़ें लगातार तेज़ी से बढ़ रही हैं तो उतने ही प्रोएक्टिव वे से हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे, हमें अपनी चीज़ों पर भी ध्यान देना होता है और कहीं ना कहीं कॉरपोरेशन को इस पे जो है चीज़ें आउटलाइन करनी होंगी। अब देखिए, जो ये मेट्रो लाइन आपका एक्सटेंड हो रहा है, इसके पहले के अगर थोड़ा सा पृष्ठभूमि पे हम लोग ले चलें तो एक समय था, यानी 2015-2014 से लेकर 2018-19 यानी प्री कोविड का जो दौर था, वहाँ पे आप देख रहे थे Wagholi में तमाम लॉन्चेज आ रहे थे और वो सारे लॉन्चेज आ रहे थे वो मेजरली प्रॉपर Wagholi में थे, यानी वो वाघेश्वर टेम्पल के आसपास। लेकिन जैसे ही आपका कोविड का दौर आता है, उसी के जस्ट पहले और कोविड के दौरान जो आपका उबाले नगर का हिस्सा है, वहाँ पे जो एक मेजर लैंड चंक था जो वैकेंट पड़ा था, कुछ एक डेवलपर्स के जो है वहाँ पे लैंड पार्सल थे काफ़ी बड़ी मात्रा में, तो वहाँ पे एक तरीके से डेवलपमेंट का जो है रास्ता खुल गया, क्योंकि जो रास्ता आपको खराड़ी से ले जाके उस उबाले नगर तक ले जाता, जिसे चौकी धानी रोड भी कहा जाता था, वहाँ पे जो रोड ब्लॉक था वो ओपन कर दिया गया। अब वो ओपन होते ही जो एक डेवलपमेंट का पूरा का पूरा क्षेत्र था, वहाँ पे नए नए सैंक्शनिंग हुए, नए नए प्रोजेक्ट आने लगे और तमाम लोग जो खराड़ी में लेना चाहते थे पर उनके बजट में नहीं होता था, जो Wagholi में जाते थे वाघेश्वर मंदिर या उसके आगे, उनको उनके लिए एक रास्ता खुल गया उबाले नगर का। उसी बीच आप देखें एक दो साल बाद जो है चीज़ें डेवलप होने लगी, जो आपका Wagholi का वो हिस्सा जो खराड़ी से बिल्कुल लगा हुआ है, जैसे you villa है, पंसीन टावर्स, उसके आगे का, वहाँ पे भी रोड ओपन हो गया और वहाँ पे डेवलपमेंट तेज़ी से चालू कर दिए गए। उसके साथ साथ जो आपका कुल नेशन हुआ करता था, जो मांजरी खुर्द में था, वहाँ पे भी तमाम डेवलपर्स ने काम स्टार्ट किया, उसके वर्क प्रोग्रेस, उसकी चीज़ों को हमने कवर किया। तो यानी जो लोग प्रॉपर Wagholi जाके खरीदना चाहते थे उन्होंने यहाँ पे बाइंग स्टार्ट की।
वहीं अगर हम डेटा को देखें जो 2023 में 2022 के मुकाबले देखें तो पुणे का ओवरऑल सेल जो है वो यूनिट वाइज देखें तो लगभग 10 परसेंट इंक्रीज हुआ और अगर आप प्राइस वाइज देखें तो 20 परसेंट इंक्रीज हुआ। Unlike to Pune north east यानी खराड़ी और इसके आसपास के लोकेशन में लॉन्चेज जो है वो स्लाइटली ड्रॉप हुए और प्राइसेस भी स्लाइटली ड्रॉप हुए। इसके पीछे के रीजन क्या है? इसके पीछे दो रीजन है। ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एज ए बायर आप लोगों के लिए। अब एक सबसे बड़ा फैक्टर ये था, जैसे मैंने आपको बताया कनेक्टिविटी, एकमात्र कनेक्टिविटी जो है वो नगर रोड, जिसके जरिए इंसान खराड़ी से Wagholi की तरफ जा सकता है। अब डीपी पे तो तमाम रोड दिखते हैं कि उसके अंदर से आप 30 मीटर का रास्ता है, 24 मीटर का रास्ता है, लेकिन आज तक वो रास्ते कनेक्ट नहीं हो पाए हैं। कुछ रास्ते आधे अधूरे जरूर बने हुए हैं। अब कोई भी बायर होता है उसके मन में आता है मेरा वर्क प्लेस जो है वो खराड़ी है या उसके आसपास है, या फिर वो मगरपट्टा के आसपास काम कर रहा है, या वो कल्याणी नगर कोरेगांव पार्क में काम कर रहा है, तो वो उसी के आसपास ही लेना चाहता है, क्योंकि उसको पता है अगर मैं प्रॉपर Wagholi जाता हूँ या उसके आगे जाता हूँ या फिर धानोरी जाता हूँ, लोहगांव जाता हूँ, तो हमारे लिए फिर कम्यूट करना एक बड़ा टास्क हो जाएगा, क्योंकि रोड नैरो भी हैं, ट्रैफिक की समस्याएं भी हैं और अल्टरनेट रूट भी नहीं है। अब इसके चलते जो लॉन्चेज एक तरीके से तेजी से हो रहे थे पूरे Wagholi में, उस पर ड्रॉप हुआ, क्योंकि वो प्राइस जो है डेवलपर को नहीं मिल पा रहे थे। अब आप एक चीज़ मान के चलें, जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आज की डेट में खराड़ी में आ रहा होगा वही सेम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आपका Wagholi में आएगा, वही लोहगांव में आएगा, वही चरोली में आएगा, वही धानोरी में आएगा और वही मुंडवा, खराड़ी, कोरेगांव पार्क, कल्याणी नगर में आएंगे। कंस्ट्रक्शन कॉस्ट में कोई फर्क नहीं है, लैंड कॉस्ट में फर्क जरूर है कि जहां डेवलप हो चुका है उसके आसपास लैंड कॉस्ट में फर्क है। अब जो डेवलपर कंस्ट्रक्शन कॉस्ट वही खर्च कर रहा है लेकिन उसको वो प्राइस ही नहीं मिल पा रहा है रोड कनेक्टिविटी की वजह से, ट्रैफिक के इश्यूज की वजह से और तमाम जो सिविक इश्यूज हैं, तो लॉन्चेज उसने ड्रॉप किए। एक तो ये रीजन हो गया जिसके चलते आप देखिए कि ये जो स्लाइड ड्रॉप आपको दिख रहा है ये हुआ। अब दूसरा रीजन क्या था कि इलेक्शन सर पे है, इलेक्शन होने वाला है और सारे डेवलपर को ये पता था कि जो unified development control and promotion है यानी यूडीसीपीआर, वो भी अप्लाई हो जाएगा उन सारे विलेज में जो न्यूली ऐड हुए थे 2021 में। वो 23 विलेज थे जिसमें महाड़ुंगे भी था, जिसमें आपका Wagholi भी था, ऐसे 23 विलेज थे। उसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया हुआ था, अगर आपने नहीं देखा है तो देख सकते हैं कि ये 23 विलेज कौन-कौन से हैं, वो डिटेल में आप समझ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात आती है कि ये यूडीसीपीआर से होगा क्या। जैसे ही ये यूडीसीपीआर अप्लाई होगा, जो कि अभी 3-4 दिन पहले अप्लाई कर दिया गया ये न्यूली एडेड विलेज में, तो यहाँ का जो डेवलपमेंट राइट है वो बढ़ जाता है। यानी जहाँ पे आप एक तरीके से मान लीजिए 10 फ्लैट बनाते थे, अब वहाँ 20 बना पाएंगे। वहाँ पे कई एफएसआई आप परचेज करके भी बना सकते हैं, एंसिलरी एफएसआई है, पेड एफएसआई है, जो कि आप पहले उतना ज़्यादा वहाँ पे यूटिलाइजेशन नहीं हो पाता था डेवलपमेंट का। अब इससे होगा क्या, यानी कि जो नए लॉन्चेज होंगे वो हाई राइजेज होंगे, नंबर ऑफ बिल्डिंग्स भी बढ़ सकती हैं, यानी अल्टीमेटली फाइनली जो है वहाँ पे number of inventories, number of saleable space बढ़ेगा। इससे क्या होगा, जो आपने स्लाइड ड्रॉप देखा वो क्यों देखा वो तो मैंने आपको बता ही दिया। एक तो आपको ट्रैफिक इश्यूज थे, रोड प्रॉपर नहीं थे, अल्टरनेट रूट नहीं थे, नैरो रोड थे, इसके चलते जो लोग दूर जाके खरीदते थे और दूर लॉन्चेज होते थे और ये चूरन दिया जाता था कि यहाँ से आपको रिंग रोड बन जाएगा, यहाँ पे डबल डेकर ब्रिज बन जाएगा, यहाँ पे रोड वाइड हो जाएगी, वो सब कुछ हुआ नहीं। तो लोगों को जो चार साल पहले कहा गया था कि दो साल में, तीन साल में, चार साल में चीज़ें हो जाएंगी, वो जब नहीं हुई तो लोगों ने वो सब चीज़ों को एलिवेट करना चालू किया, तमाम प्लेटफॉर्म पे लिखना चालू किया, हमारे वीडियोज पे लिखना चालू किया, जिससे बायर अवेयर हुआ। अब वो उस प्राइस में चीज़ों को खरीदने के लिए तैयार ही नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना होगा, या तो आप लॉन्च कम करें या तो आप वेट करें कि ये डेवलपमेंट हो और जो यूडीसीपीआर यानी कि आपके पास डेवलपमेंट राइट जब बढ़ेगा, ज़्यादा फ्लैट बनाएंगे तो प्राइसेस थोड़े ड्रॉप होंगे और जो आपके छोटे साइज के अपार्टमेंट थे वो भी कम हो गए, क्योंकि लोग अपने लिए अगर घर खरीद रहे हैं तो उनको चाहिए यार बड़ा घर चाहिए, और कोविड की वजह से लोगों को घर की वैल्यू समझ में आई। तो ये सारे जो कारण थे इसके चलते यहाँ पे स्लाइड ड्रॉप दिखा। अब आने वाले समय पे आप क्या देखेंगे कि यहाँ पे तेजी से इन्वेंट्री बढ़ेंगे। अब उसके दो कारण आ गए हैं, एक तो यूडीसीपीआर जैसा मैंने आपको बताया, डेवलपमेंट राइट बढ़ जाएंगे तो लोगों को high rise number of buildings बढ़ जाएंगे, नंबर ऑफ इन्वेंट्रीज बढ़ जाएंगे, और साथ ही साथ जो मेट्रो का एक्सटेंशन है, अगर मेट्रो का एक्सटेंशन नगर रोड पे आपका जो बाकुरी फाटा उसके आगे विठलवाड़ी तक हो रहा है, यानी ये एक्सटेंशन आपका साढ़े ग्यारह से बारह किलोमीटर का है, ग्यारह स्टेशन आ रहे हैं, यानी कि जो स्टेशन के बीच का डिस्टेंस है वो अगेन वही है जो अभी ऑलरेडी फंक्शनल मेट्रो है, तो एक किलोमीटर या उससे कम, तो वही आपका एवरेज जो है डिस्टेंस होने वाला है। सेम चीज़ जो ट्रिपल पी मॉडल पे आपका सोलापुर हाईवे पे लोनी कालभोर तक बढ़ाए जाने की बात चल रही है, तो ये मेट्रो लाइन से क्या होगा कि एक अल्टरनेट जो है आपके पास कम्यूट करने का साधन मिल जाएगा। अब वो लोग जो नहीं जाना चाह रहे थे दूर, वो दूर जाके भी थोड़े कम बजट में घर अपना खरीद पाएंगे, इससे लॉन्चेज बढ़ेंगे और यूडीसीपीआर बढ़ने की वजह से जो खराड़ी या जितने भी ड्राइवर्स हैं जहां पे तमाम कंपनीज आ रही हैं उसके आसपास में अगर डेवलपमेंट ज़्यादा होगा तो प्राइसेस कहीं ना कहीं अगर मान लीजिए नहीं भी कम हो रहा है तो जो प्राइसेस जिस स्पीड में आगे बढ़ रहे हैं उसमें थोड़ी गिरावट आएगी क्योंकि इन्वेंट्री ज़्यादा मार्केट में आएंगे। तो ये दोनों चीज़ों को ध्यान देना ज़रूरी है। अब आप किस तरह की चीज़ें खरीद रहे हैं, किस लोकेशन में खरीद रहे हैं, आपके खरीदने का पर्पज़ क्या है, ये सब चीज़ें तमाम चीज़ों पे डिस्कस करती हैं आपके नीड पे, आपका उससे क्या चीज़ आप निकालना चाहते हैं आने वाले समय पे। अगर कहीं दिक्कत आ रही है तो उसके लिए हमने क्वेरी कंसर्न फॉर्म का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसके जरिए आप अपनी समस्या हम तक पहुंचा सकते हैं। एक चीज़, अब ये जो चीज़ें हैं इसे बताने के बाद आपके मन में क्या उठ रहा है, आपके मन में क्या विचार है, ये समझना हमारे लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आप इन सब चीज़ों पे कितना अपना जो है विचार रखते हैं, कितनी समझदारी रखते हैं। काफ़ी लोग जो है जानते भी होंगे, वो अपना मशवरा जरूर कमेंट में लिखें। जो लोग इसके बारे में नहीं जानते और ज़्यादा डिटेल में समझना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट में लिखें, क्योंकि आने वाला जो वीडियो है उस पर हम लोग मेट्रो एक्सटेंशन किस किस जगह पे वो मेट्रो आने वाले हैं, उससे क्या क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पे डिस्कशन करने वाले हैं।
और कुछ साल पहले, दो तीन साल पहले हमने एक वीडियो बनाया था जहां पे डबल डेकर ब्रिज की बात की जा रही थी नगर रोड पे शिवने तक। अगर वो 50-55 किलोमीटर के स्ट्रेच में डबल डेकर ब्रिज बना रहे थे और अब मेट्रो की सैंक्शनिंग आ रही है, तो क्या वो ट्रिपल लेयर होगा? वो डबल लेयर जो है ब्रिज तो पहले ही बन रहा था, अब ऊपर उसके मेट्रो क्या उसके ऊपर बनने वाला है, या यहाँ पे ये चीज़ें कैंसिल हो चुकी हैं, अब डबल डेकर यहाँ पे सिटी के एरिया तक नहीं बनाएंगे, उसके आगे बनाएंगे, Wagholi के आगे से जाके बनाएंगे, इस पे कुछ भी अभी तक अपडेट आया नहीं है। और अगर मेट्रो बन रहा है तो उसके साथ साथ इन बातों का भी ध्यान देना होगा जो मेजर जंक्शन हैं, जैसे आपका केसनंद फाटा हुआ, आपका वागेश्वर टेम्पल के आसपास हुआ, उबाले नगर का जो जंक्शन है यहाँ पे काफ़ी ट्रैफिक जाम रहता है, आपका खराड़ी बाईपास के पास, यहाँ पे फ्लाईओवर जो है प्लान करना चाहिए और मेट्रो को उसके ऊपर ले जाना चाहिए, जिस तरीके से यूनिवर्सिटी सर्कल पे किया गया। वहाँ पे सैंक्शनिंग को लेके और बजट एलोकेशन को लेके काफ़ी समय बीत गया, जिसके चलते डिले हुआ। अगर उस चीज़ों को अभी से ध्यान दे दिया जाए तो आने वाले समय पे ट्रैफिक की समस्याओं से भी जो है निपटारा हो सकता है। आपके पास मेट्रो होगा, एक अल्टरनेट कम्यूट करने के लिए साधन हो जाएगा आपके पास। साथ ही साथ जो आपका रिंग रोड है, इनर रिंग रोड है, या फिर जिसे आपका एम एस आर डी सी बना रही है, तो उसे अगर एग्जीक्यूट कर दें ये एटलीस्ट नगर रोड के आसपास, तो एक बाईपास बन जाएगा। क्योंकि अभी मेट्रो का सैंक्शनिंग के बाद जैसे मेट्रो का काम चालू होगा तो काफ़ी ज़्यादा Traffic Congestion होने वाला है। अगर आप बाईपास बना देते हैं, कुछ स्ट्रेच यहाँ पे बना देते हैं, तो ट्रैफिक जो है वहीं से डाइल्यूट हो जाएगा, उतना ज़्यादा ट्रैफिक आपको नगर रोड पे नहीं दिखेगा। हैवी ट्रैफिक ट्रक्स वगैरह जो हैं वो पहले ही जो है डाइवर्ट हो जाएंगे। तो इन चीज़ों को पहले से ध्यान देना होगा, इन मेजर्स को अप्लाई करना होगा, जिससे कि जो आपके रेजिडेंट्स हैं उनको ज़्यादा दिक्कत ना हो, जो कम्यूटर्स हैं उनको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, और साथ ही साथ एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी आपको देखने को मिले। आप अपना विचार जरूर दें। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।